हाय गाइस, हम आज आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हूँ। इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। राजपुर की खूबसूरत से गांव में से एक गांव था जहां रेबा नाम की लड़की अपनी मां के साथ रहती थी। रेबा अपने गांव में सबसे होशियार लड़की थी। पढ़ाई में आगे, खेल कूद में आगे, घर के हर काम में समझदारी से पूरा करती थी। यहाँ तक कि गांव वाले की मदद करने में कभी पीछे नहीं हटती थी। माँ, मुझे स्कूल के लिए देर हो रही है, आज तुम टिफ़िन रहने दो, मैं घर आकर खाना खा लूँगी। नहीं रेबा बेटा, टिफ़िन मैंने तुम्हारे बस्ते में डाल दी। डाल दी? देखूँ तो क्या बनाया आज। अरे माँ, रात की रोटी के साथ पनीर। तुम तो सबसे दुनिया की अच्छी माँ हो। माँ, अब मैं चलती हूँ, बाय बाय। पूरे गांव में रेबा की परिवार सबसे गरीब था। पिता के मरने के बाद रेबा को उसकी माँ ने संभाला। शिवा रेबा के बड़े भाई थे, जो एक दिन चालाकी से पिताजी के सारे ज़मीन जायदाद बेचकर पढ़ाई करने और अपने करियर को बनाने के लिए जर्मन चला गया था। जैसे तैसे रेबा की माँ लोगों के घर में बर्तन साफ करके अपने घर की दो वक्त की रोटी कमाती थी और रेबा लोगों के पुराने कपड़े को सही कर कर घर की किराया निकालती थी। गांव में से सभी लोग कभी ना कभी दूर गांव घूमने जाया करते, पर रेबा और उसकी माँ के पास सही से पहनने के कपड़े तक नहीं थे। घूमने जाना तो दूर की बात थी। एक रोज़ घर के बाहर सरपंच की बीबी आकर रेबा को आवाज़ लगाती है, रेबा बेटा कहाँ हो? देखो मैं तुम्हारे लिए काम लाई हूँ, जरा दौड़कर बाहर आना। जी चाची, आती हूँ। ये देखो रेबा, ये मेरे नई साड़ी है, कार की गेट में लगकर मेरी साड़ी ख़राब हो गई है, इसे थोड़ा ध्यान से ठीक करना, ये असल रेशम से बनी हुई है। वो कहता है पूरे दो हज़ार रुपयों की है। ठीक है चाची, तुम चिंता क्यों करती हो, इसको तो इतने सही से ठीक करूँगी, इसकी कीमत दो हज़ार नहीं चार हज़ार हो जाएगी। कुछ दिन बाद रेबा के घर में डाकिया एक चिट्ठी लेकर आता है। चिट्ठी खोलकर पढ़ते पढ़ते अचानक से रेबा मुस्कुराने लगी, जोर जोर से झूमने लगती है और दौड़कर अपने माँ के पास जाती है। माँ माँ, इस माँ इस बार रक्षाबंधन पर भैया हमारे घर आ रहा है और साथ में हमारे लिए एक तोहफा भी ला रहा है।
ऐसा भैया खत में लिखा है और माँ भैया खत में हम दोनों से माफ़ी भी मांगा है। चलो खुद ही देख लो। अच्छा ला दिखाओ तो। अरे माँ, तुमको तो पढ़ाई भी नहीं आती, आगे मैं चलती हूँ, मैं तुमको बाद में दिखाऊंगी। भैया की खत पढ़कर रेबा बहुत खुश होती है और खत को लेकर पूरे गांव शोर मचाने लगी। दादी, रक्षाबंधन को मेरे भाई आ रहा है। चाचा, इस बार को तो रक्षाबंधन का दिन मैं अपने सगे भाई के साथ ही मनाऊंगी। अचानक से रेबा को याद आती है, राखी और मिठाई खरीदने के लिए पैसे तो नहीं हैं। बेचारी मुख लटकाती हुई घर वापस आ जाती है। क्या हुआ रेबा बेटा, तुम्हारा चेहरा पर इतनी उदास क्यों? किसी ने कुछ कहा क्या? माँ, हमारे पास भैया के लिए राखी और मिठाई किनने के लिए पैसे तो नहीं हैं, हम रक्षाबंधन कैसे मनाएंगे? तुम चिंता क्यों करती हो, मैं हूँ ना, मैं तुम्हारे लिए राखी लाकर दूंगी। नहीं माँ, मैं अपने भैया के लिए अपने हाथों से बनाई हुई राखी पहनाऊंगी, देखना भैया बहुत खुश हो जाएंगे। पर रेशमी धागे तो बहुत महंगी होती है, उनके बिना मैं कैसे राखी बना पाऊंगी? तभी उसी की नज़र रखी हुई रेशमी साड़ी पर जाती है, जो कुछ दिन पहले सरपंच की बीवी इस साड़ी को ठीक करने के लिए दी थी। उस साड़ी को लेकर अंदर जाती है ठीक करने के लिए, साथ में उस साड़ी से कुछ रेशमी धागे निकाल कर लाती है। फिर उसी रेशमी धागे से एक राखी बनाती है, जो देखकर उसकी माँ बहुत खुश हो जाती है। कुछ ही देर में उनके गाड़ी बाहर आकर रुक जाती है। गाड़ी की आवाज़ सुनकर रेबा और उसकी माँ घर से बाहर निकलती है। reba Bheem को आकर गले लग जाती है और भीम उसकी माँ का पैर छूकर घर के अंदर चला जाता है। फिर अपने भाई को रेबा राखी बांधती है और उसके भाई बहुत खुश हो जाता है।